जब मैं बड़े डक्टरों के पास गया था तो उन्होंने मैं बोला था कि अपने आपको पीजेए में पिर्णी ट्रांस्परांट के लिए रिजिस्टर के वाद हो कि आपकी एक ब्यालिस साल है आप चाहतो अप्डेटनी ट्रांस्परांट करा सकते हैं कि मेरे एडिमर हाइम इसोजन बड़ी मेर बड़ी बड़ी बढ़धेगर इवन इतनी हो गया कि मैं चल भी नहीं सकता था मेरी चेन्डी के आगे जीत नी बाहूँगा, मेरी केड़नी में ठीकट आगई अब मैं जीत भाहूँगा वास मगलोगी इतना कम हो गया था कि पाच पर आगया था और इसके बढ़रक्रिम फीटिंग मैं खानी पी ने सकती कि जब लेकाई सफार ने कर सकती हूँ, कुछ कर नहीं सकती हूँ मेरा बीपी बिलकुल कंट्रोल नहीं होता था तो आवाज बहारी रती, सर भारा रता था, आखें बहारी रती थी तो थाथ के ठब चुके थे, सब कुछ यहीं बोल रहे थे, कि ट्रांस्प्लांट कर वाओ, यह करो, करो डाक्टर नहीं डायस इसके लिए बहुत दिया था बहुत भारा स्वैलिंग थी, तब भी सर द्वारा थेरपी दी गई, गरिन पैन और रेड पैन से तो वो कल शाम को दी थी और आज स्वेले इंद में स्वैलिंग वह चुकी है, बहुत ही कम बचिया वो आज शाम बख्खे को अदब आप बताए 70% तक आपको अराम मेल रहे है, कल मेर से सूज डिनी डाले जा रहे थी लेकिन आज सूज में डाल लेता हूँ और जो इंप्रूमेंट की बात है, जब मैं इतर आया था, तो मुझे स्टिफनेस बहुत ज़्यादा थी, क्योंकि इस तरफ में रिडिश लिए थे, तो वो स्टिफनेस एक तो बहुत ज़्यादा खम हो चुकी है, और जो पेन था पूरे सीड से लेके शोल्डर तक उसमें जब आई थी तो चलने में डंगमगाती थी, आई तो डटके चलने में आपको लगता पूरे ठीक हो जाएंगे? हाँ, पूरे बिश्वाथ है ऐसे होस्पिटल के पे दन्यवार देना चाहूंगा और बहुत बहुत दन्यवार देना चाहूंगा और लोगों बोलूँगा कि सुगर, बीपी, केड़नी और कैंसर इन चार बीमारी से अगर आपको डर लगता है तो आप हमस्की तरह आएं किसी भी तरह की बड़ी बिमारी है तो दुनिया में एक ही व्यक्ति आपको ठीक कर सकता है और वे व्यक्ति आपको शीशे में ने दराता है यानि की स्वयम हिम्स हॉस्पिटल की शाखाएं पुगुरे भारत में फैली हैं चंडीगड में डेरा बस्सी, लखनव, गुरुग्राम, दिल्ली, एन्सियार, मेरट, नभी, मुंबई, श्री अम्रित सर, जैपुर, जोदपुर, चंडीगड, लुधियाना, संगरूर, गोवा, मुंबई ठाने वब भागलपुर में भी सुविधा उपलप्त है